हे गाइस, welcome back. स्वागत है एक बार फिर से आपका Poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज का वीडियो उन नए फार्मरों के लिए है जो poultry farming की स्टार्ट करना चाहते हैं। और मेरे whatsapp group पे, मेरे से कमेंट सेक्शन में बहुत लोग मुझसे पूछते हैं, सर हम poultry farming करना चाहते हैं, कैसे शुरुआत करें, क्या करें। देखिए इस चीज़ को लेकर मैं अगर कमेंट सेक्शन में आपको जवाब दूंगा तो शायद नहीं उस टॉपिक को क्लियर कर पाऊंगा, लेकिन जो नए फार्मर हैं या पुराने फार्मर या फिर वो फार्मर जो फार्म बंद कर चुके हैं या दोबारा से फार्म करना चाहते हैं, तो उन फार्मरों के लिए ये वीडियो बहुत काम की है। आप कैसे अपनी poultry farming की स्टार्ट करें, शुरुआत करें। देखिए सबसे पहले अगर आपके पास फार्म नहीं है, सबसे पहले क्योंकि poultry farm जो अगर करेंगे तो आपको एक फार्म की आवश्यकता होगी। अगर आपके पास फार्म नहीं है तो आपको या तो आपके पास बजट है तो आप अपना फार्म बना लीजिए, नहीं तो दोस्त आप एक काम कर सकते हैं, आप किसी का फार्म रेंट पे ले सकते हैं। रेंट पे बहुत सारे फार्म होते हैं जो रेंट पे चले जाते हैं, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो फार्मिंग छोड़ चुके होते हैं या कुछ की जॉब लग चुकी होती है या कोई और नए बिजनेस में शिफ्ट हो चुके होते हैं, लेकिन उनका फार्म खाली पड़ा होता है। वो अपने फार्म को क्या करते हैं, वो रेंट पे दे देते हैं। या कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रेंट का ही काम करते हैं, मतलब फार्म बना लिया और उसको रेंट पे दे दिया। तो उन लोगों के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है कि वो अपना फार्म ना बना के अगर किराए का फार्म लेके छः महीने उसमें काम करें, उसमें अपना मतलब जो नॉलेज है उसको गेन करें, उसके बाद अपना फार्म बनाना स्टार्ट करें। उससे एक चीज़ का फ़ायदा होगा दोस्तों। उस चीज़ में क्या होगा, जैसे कि आपके फार्म में कोई कमी अगर आप छोड़ते हो तो आपको पता नहीं चलेगा कि हाँ ये मेरे फार्म में कमी है। अगर आप नया फार्म बनाते हो, सपोज आपने अगर किसी फार्म में काम कर रखा हो या किसी फार्म में आप रेंट पे लेकर काम कर रहे हो तो उसकी कुछ कमियां, ठीक है, वो आपके सामने आ जाएंगी और जो कि आप अपने जो नया फार्म बनाएंगे उसमें आपको देखना नहीं होगा, उसको आप पूर्ति कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले हो गया आपका फार्म। अब फार्म आपको क्या होता है कि देखिए कई कंडीशन में आपको मिल जाता, या तो आप एक साल के लिए किराए पे ले सकते हैं, ठीक है, या छः महीने के लिए ले सकते हैं, या फिर पर बैच किराए पे ले सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा महंगा नहीं होता है। कोई कोई लोग तो ऐसे करते हैं कि सिर्फ वो आपका ज़मीन का किराया ले लेते हैं आपसे, फार्म आप पे खाली छोड़ देते हैं। अगर उनका दो बीघे या तीन बीघे ज़मीन उनकी अगर लग रही है तो वो तीन बीघे की पूरी लागत ले लेंगे साल की और फार्म उनका वहीं पर रहेगा। इससे क्या होता है, फार्म तो रहता है कम जगह में, लेकिन जो स्पेस होता है आसपास का वो ज़्यादा होता है। तो कुल मिला के ज़मीन की जो ज़मीन की कीमत होती है, जो उसमें जो उसकी फसल की कीमत होती है वो ले लेते हैं और आपको फार्म किराए पर दे देते हैं। तो दोस्तों दूसरी बात यह है कि जब आपने अपना फार्म किराए पे ले लिया, ठीक है, अब स्टेप आता है कि आपको उस फार्म में बच्चा कैसे डलवाना है, प्राइवेट डलवाना है, कंपनी का डलवाना है, और मतलब काम कैसे करना है। देखिए मैं आपसे कहूँगा, अगर एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि आप उसमें प्राइवेट भी बच्चा डाल सकते हैं, कंपनी का भी डाल सकते हैं, या फिर आप जैसे डीलर होते हैं उनके द्वारा भी बच्चा डाल सकते हैं। तीनों का मैं बताता हूँ, तीनों का क्या है फंडा है।
सबसे पहले अगर आप अपना प्राइवेट बच्चा डालेंगे तो क्या होगा कि आपको एक डीलर तो पकड़ना पड़ेगा, लेकिन उसमें सब कुछ आपका होगा, बच्चा आपका होगा, दाना आपका होगा और मेडिसिन वगैरह सारी कॉस्ट आपकी आएगी। उसमें आपको ये देखना नहीं होगा कि आपको अपना माल कहाँ सेल करना है, मतलब डीलर का कोई प्रेशर नहीं होगा कि आपको ये माल आज सेल करना है या जहाँ मैं कहूँगा वहाँ पर सेल करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जहाँ आपकी मर्जी करे वहाँ पर अपना तैयार माल को आप सेल कर सकते हैं, ठीक है। और उसमें ना तो कोई आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जरूरत पड़ती ना कुछ, ठीक है। सीधा आप बच्चा परचेज़ कीजिए डीलर से और सीधा आप अपने फार्म में पाल सकते हैं। और जो पालने की जो ट्रिक है, जो टिप्स हैं, वो मैं अपने चैनल पे आपको बताता रहता हूँ। अब दूसरी बात है ये कि दूसरा दूसरा जो शुरुआत करेंगे, या तो आप कंपनी के बेस पे कर सकते हैं। अब कंपनी के बेस पे शुरुआत करने में बहुत से लोगों को ये दिक्कत आएगी कि यार ज़मीन के कागज़ उनके नाम होने चाहिए, ठीक है। मतलब जो जो फार्म है, जिसके नाम फार्म है, जिसके नाम ज़मीन है, लैंडलॉर्ड है, ठीक है, उसके नाम आपके ज़मीन के कागज़ होने चाहिए। उसमें बहुत से लोगों को दिक्कत आती है कि यार वो बंदा हमारा कहीं पैसा ना दे, ठीक है। बहुत से लोग जो ज़मीन का ऑनर है वो वो मतलब कॉन्टैक्ट भी नहीं कराते। तो उसके लिए आपका एक सीधा सा सवाल है, सीधा सा क्वेश्चन है कि आपको देखिए थोड़ा सा इलीगल काम है पर लीगल है, आप अगर जेन्युइन तरीके से करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। आप अपनी अपनी ज़मीन के डॉक्यूमेंट कंपनी को दे दीजिए, ठीक है, बोलना कि ये ज़मीन हमारी है, और वो अगर आप उस कंपनी चाहेगी तो वो आपकी ज़मीन पे, मतलब आपकी जहाँ भी ज़मीन होगी उस ज़मीन पे आपको कॉन्टैक्ट करके दे देगी। पर फार्म आप अपना जो फार्म वो जो जिसका आप इस्तेमाल कर रहे हो उसका इस्तेमाल करोगे, ज़मीन के कागज़ आपके लगेंगे। तो इसी तरह आप उसमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लेकिन ये इलीगल तरीका है, मैं आपको ओपनली बताता हूँ, जो भी सारी सारी बात बताता हूँ वो ओपनली बताता हूँ, इलीगल तरीका है। लेकिन ये चीज़ जो मैंने आप बताई है वो आप सुपरवाइज़र को ना ना बता दें कि कि मेरा फार्म नहीं है, आप बोलना फार्म मेरा है, ये रहे ज़मीन के कागज़, ठीक है, इससे आपका कॉन्टैक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब तीसरी बात होती है, जिन लोगों को ना तो प्राइवेट करना ना कंपनी से करना, उनके पास कुछ पैसा पड़ा है, यानी हाफ पेमेंट पड़ा है, आधा पेमेंट पड़ा है और आधा वो चाहते हैं कि यार कोई लगा दे तो हमारा काम हो जाए। तो उसमें क्या होता है कि आप किसी डीलर से, अच्छे डीलर से कांटेक्ट कर लेंगे तो क्या होगा कि आपका जो चिक्स है वो आपका मतलब आपके पैसों में आ जाएगा, मतलब उसको कैश पेमेंट दे देंगे। दूसरी बात यह है कि कुछ पेमेंट आप अपना दाने का लगा देंगे, यानी तीस परसेंट या चालीस परसेंट आप पेमेंट दाने का उसको दे देंगे, तो वो आपका पूरे बैच तक आपका मतलब दाना भी दे देगा आपको, ठीक है, सारी मेडिसिन भी दे देगा और उस, उसको मैनेज भी करा देगा, उस आगे फार्म पे विजिट भी कर लेगा। तो उसमें एक चीज़ होती है, बस डीलर क्या कहता है कि जहाँ मैं चाहूँगा वहाँ पर आपको माल सेल करना पड़ेगा। डीलर अपना माल इसलिए सेल कराते हैं कहीं आप उनका पेमेंट जो है वो लेकर ना भाग जाएं, क्योंकि उनका कई लाख रुपए आपके ऊपर फंस जाता है और वो नहीं चाहते कि आपका पेमेंट उसका उनका पेमेंट आप पर चला जाए और आप किसी तरह अगर फार्मिंग छोड़ देंगे या कुछ भी कर लेंगे तो वो परेशान हो जाएंगे, आपके आगे पीछे दौड़ते रहेंगे, ठीक है। तो ये तरीका हो गया आपको फार्म और बच्चा, ठीक है, कैसे मिलेगा।
अब देखिए दोस्तों, तीसरी बात यह है कि आपको सबसे पहले अपने फार्म में मैनेजमेंट करना है। आप चाहे कंपनी का पाल रहे हो, चाहे प्राइवेट पाल रहे हो, चाहे डीलर, डीलर का बच्चा पाल रहे हो, आपको मैनेजमेंट बहुत टाइट रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपका मैनेजमेंट टाइट नहीं होगा तो क्या होगा कि आप अनसक्सेसफुल हो जाओगे, आपको पता ही नहीं होगा कब आपकी लाट बिगड़ गई और आपका सारा पेमेंट फंस गया, ठीक है। क्योंकि बहुत से लोग यही मार खाते हैं कि वो बस सोचते हैं कि बच्चा डाला, दाना लाया, ठीक है, दवाई लगाई, बस हमारा काम हो गया, बच्चा ऐसे ही पल जाएगा। ये बच्चा बहुत ही नाजुक होता है, बहुत ही नाजुक होता है, मतलब अगर इसको आप धूप में उठा के धूप में रख देंगे ना तो ये मर जाएगा, ठीक है, बहुत ही नाजुक होता है। अब इस नाजुक से बच्चे को पालने के लिए आपको बहुत अच्छा, बहुत टाइट मैनेजमेंट देना पड़ता है। जैसे स्टार्टिंग से क्या होता है, जैसे हम आ, अपने परिवार में एक तरह से जैसे कोई बच्चा पैदा होता है उसका हम उसको गर्माहट देते हैं, ठीक है, उसको छोटी-छोटी मेडिसिन देते हैं, ठीक है, मल्टी विटामिन देते हैं स्टार्टिंग से उसको ग्रोथ करने के लिए। उसी तरह क्या होता है कि फार्म में ही ऐसा होता है, जो फार्मिंग होती है, जब आपका चिक्स आया उसको हमने ब्रूडिंग की, अच्छी खासी ब्रूडिंग की, उस, उसके लिए मल्टी विटामिन लाए, ठीक है, उसके लिए एंटीबायोटिक लाए, कोई बीमारी ना आ जाए, वैक्सीन लगाई। तो कुल मिला के सेम ये है कि आपको उसको अपने हिसाब से पालना है, मैनेजमेंट आपको बहुत तगड़ा वाला देना है। अगर आप मैनेजमेंट पे ध्यान नहीं दोगे तो आपका डेफिनेटली नुकसान हो जाएगा, आपको कुछ बच नहीं पाएगा। और अगर आपने मैनेजमेंट पे सही सही से ध्यान दे दिया तो मैं दोस्तों वादा करता हूँ आप कभी poultry farming नहीं छोड़ोगे। अगर आप पे मैनेजमेंट करना आ गया, कैसे आप ब्रूडिंग करते हैं वो करना आ गया, ठीक है, मेडिसिन कब लगानी है, कैसे लगानी है, कितनी डोज में देनी है ये करना आ गया, ठीक है, कितना स्पेस बढ़ाना है आपके बच्चों का किस टाइम पर वो करना आ गया, ठीक है, ज़्यादा कंजेस्टेड तो नहीं हो रहा बच्चा, कितना लीटर डालना है, ठीक है। तो मतलब ये छोटी छोटी चीज़ें आपको अगर नोटिस करनी आ गई तो कभी भी आप poultry farming में अनसक्सेसफुल नहीं होंगे। अब देखिए जो अनसक्सेसफुल जो होते हैं वो लोग ये होते हैं कि उनको मैनेजमेंट करना आया ही नहीं आज तक, उनको मैनेज करना नहीं आया। और ऐसा नहीं है कि अगर आपने मैनेजमेंट ठीक कर रखा है, अगर साल में एक लाट अगर ख़राब हो जाती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरा मतलब पूरे बैच को दोष देंगे, पूरी poultry farming को दोष देंगे कि यार ये काम बड़ा गंदा काम है, इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। ऐसा नहीं है, मेहनत करोगे फल ज़रूर मिलेगा। अभी क्या है कि जिन लोग नए हैं, ठीक है, उन लोगों को मैं विनती करूंगा, उन लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, आप बिन, मतलब बिंदास होके काम करें, ठीक है। और poultry farming अब वो फार्मिंग नहीं रही जिससे आप सोचते थे कि यार अपना मतलब मुर्गा फार्म कर रखा है घर में, ये लड़का कुछ नहीं करता, बस फार्म मुर्गा पाला है। ऐसा नहीं दोस्तों, ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री हो गई, कंपनियाँ इसमें कूद चुकी हैं और मल्टीनेशनल कंपनियाँ तक इसमें आ चुकी हैं। और छोटी छोटी कंपनियाँ कम से कम पचास साठ कंपनी इस फील्ड में कूदी हुई हैं, जिससे मतलब जिससे क्या है कि फार्मर से वो मतलब एक तरह से फार्म फार्मर का फार्म किराए पे लेके आप बेनिफिट ले रही है। और एक आप हो जो मतलब कुल मिला के जब आप अगर खुद का करना चाहोगे तो आप कितना बेनिफिट निकाल लोगे, ठीक है। कंपनियां तो आपका फार्म किराए पे लेके काम करें तब भी उनको बेनिफिट आ रहा है। अगर आप अपना अगर आप अपना काम खुद से करोगे, चाहे प्राइवेट से कर लीजिए, चाहे कॉन्ट्रैक्ट से कर लीजिए, चाहे डीलर के थ्रू कर लीजिए, लेकिन अगर आप ईमानदारी से बढ़िया काम करेंगे, मैनेजमेंट के साथ काम करेंगे तो डेफिनेटली आप सक्सेसफुल होंगे। ऐसा नहीं कि आप सक्सेसफुल नहीं होंगे और आपका काम बहुत बढ़िया चलेगा। दोस्तों दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार की जॉब को छोड़ो, पचास हज़ार तक की जॉब आप फेल कर दोगे।
मैं आपसे वादा करता हूँ, अगर आपने सही काम किया तो आप पचास हज़ार की अगर किसी की जॉब है तो उसको भी फेल कर दोगे। बस ये होगा कि आपको हर महीने तो नहीं मिलेगा, लेकिन पैंतीस से चालीस के दिन अंतराल में आपका पेमेंट आएगा। बीच में पाँच छः दिन का गैप लगता है, वो आपका लगेगा, लेकिन इतना पेमेंट आएगा कि अगर आप उसे महीने में कन्वर्ट करोगे तो आपका कम से कम पचास हज़ार रुपये महीना बन जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ मैं आपको बहुत दिनों से बता रहा हूँ और बहुत बार बता चुका हूँ कि कभी भी आप निराश ना होना। poultry farming एक ऐसा बिजनेस है जो इसमें बहुत सारी ब्रांच खुली हुई है। ब्रांच ऐसी खुली हुई है, चलिए मानते हैं कि आपको अगर poultry farming पसंद नहीं आई, ठीक है, नहीं आई आपको पसंद, आपको नहीं पालना फार्म में अपना मुर्गा, ठीक है, आपने अपना फार्म तैयार कर दिया, उसको आप किराए पे दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आपका बीस हज़ार रुपये आराम से किराए से आ जाएगा। ठीक है, नहीं आए पसंद, आपने अगर दाने का काम स्टार्ट कर दिया, उसको गोदाम बना लीजिए, अपने फार्म को गोदाम बना लीजिए, दाने का काम स्टार्ट करिए, पाँच से दस लाख बीस लाख रुपये लगाइए और अपने कुछ फार्म पकड़ लीजिए पाँच दस, उनको सप्लाई करिए। ठीक है, आप कैश में काम करें, ठीक है, उनको थोड़ा सा उधार दें, जो भी मतलब आपके जानते हो, जो इससे आप पेमेंट ले सकते हैं उनको उधार दें, तो आराम से आपका तीस से चालीस हज़ार रुपये आराम से बच जाएगा। उनको जो ऐसे ही उनका बच्चा उठेगा वो आपको पेमेंट देंगे। बहुत सारी अपॉर्चुनिटी होती है यार poultry farming, एक फार्म आप तैयार कर लेती हैं। दूसरी बात यह है कि सप्लाई अगर आप करना चाहते हैं, जैसे कि आपने किसी फार्म का फार्म मुर्गा खरीद लिया, ठीक है, सपोज करिए आज का रेट आपने सौ रुपये किलो किलो का आपने फार्म खरीद लिया, आधा फार्म खरीद लिया, अब जाके आप धीरे धीरे जाके आसपास की दुकानों से कांटेक्ट करिए, ठीक है, लेकिन मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी। हर काम में अगर आप मेहनत करोगे तो ही सक्सेसफुल होगे। छोटे छोटे जो कटर होते हैं उनसे संपर्क करिए, छोटे छोटे जो सप्लायर होते हैं उनसे संपर्क करिए, उनसे बोलिए कि हम आपको मुर्गा पहुँचा के देंगे, गाड़ी ले लीजिए, ठीक है। कुल मिला के बहुत सारी ब्रांच उसमें आप खुल सकती हैं, लेकिन जो मेनली काम है अगर आप करना चाहते हैं बिना किसी मतलब सरदर्दी के, वो है आप फार्मिंग। आप फार्मिंग करिए, बच्चा अपने फार्म में मंगाइए, उसको पालिए और तुरंत उसको सेल कर दीजिए। ये तीन स्टेप होते हैं। पैंतीस दिन में आपका पैसा आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप किसी किसी से आपने अगर आ, मतलब ब्याज पे भी पैसा लिया तो भी उसका इंटरेस्ट इतना नहीं जाएगा जितना उसका बेनिफिट हो जाता है, ठीक है। वो एक एक दो बार की बात होती है कि आपको अगर नुकसान होता है तो ऐसा नहीं कि कि आपका लागत वापस नहीं आए, लागत तो लगभग लगभग नाइन्टी नाइन परसेंट वापस आ जाती है। किसी भी पोल्ट्री फार्मर से पूछना कि भाई नुकसान हुआ है तो वो बोलेगा कि नहीं नुकसान नहीं हुआ है, बस बराबर सराबर हुआ है। बराबर सराबर का मतलब यह है कि उसको पाँच दस हज़ार रुपये बचे हैं, बच तो गए ना, ऐसा तो नहीं बर्बाद हुआ, बच तो गए ना। बर्बाद जब ही होता है जब आपके फार्म का पूरा मुर्गा एक साथ मर जाए। वो इस वो इस कंडीशन में होता है जैसे बर्ड फ्लू की बीमारी आ गई, ठीक है। बर्ड फ्लू की बीमारी आने से पहले बहुत पहले संकेत मिल जाते हैं आसपास के क्षेत्रों में, आसपास के मतलब दूसरे राज्य में भी संकेत मिल जाते हैं कि हाँ बर्ड फ्लू चल रहा है, तो उस टाइम आप सतर्क हो जाएँ, जितनी जल्दी वो अपना मुर्गा निकालने की कोशिश करें, जितनी जल्दी वो उसको किसी भी रेट पर उठवाएँ, बस अपना दाने का पैसा निकाल लें और बस उसको तुरंत उस टाइम वहीं पे स्टॉप कर दें। क्योंकि बर्ड फ्लू बीमारी एक ऐसी होती है कि अगर वो धीरे धीरे घूम के आसपास अफवाह भी अगर फैल जाती है तो क्या होगा कि आपके फार्म में जो रेट है आपको नहीं मिलेंगे, उसमें आपको नुकसान होने के चांस होते हैं, ठीक है। अगर क्या होता है कि अगर आपके फार्म पे मुर्गा पड़ा है तो किसी कटर को बुला लीजिए, कटर को बुला लीजिए, भैया हम आपको पूरा मुर्गा दे देंगे, आप इसे एक काम करिए, इतने रुपये रेट में आप हमसे तय कर लीजिए पूरा माल, इसको आप अब आप आप ही दाना खुलाएँ और हम हम क्या हमारा आज आज तक हमारा था, आज के बाद आपका होगा। तो कटर भी ये, ये होते हैं, उनको सस्ता मिलता है तो वो लोग पूरा पूरा फार्म खरीद लेते हैं। तो इस तरह आप poultry farming की शुरुआत कर सकते हैं। बहुत सारी ब्रांच है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें आप कंफ्यूज होते हैं poultry farming कैसे हैं। सबसे पहली बात होती है मैनेजमेंट कैसे करें। मैनेजमेंट के लिए बहुत सारी मैं वीडियो बना बना दूँ चुका हूँ और बना भी दूंगा और बहुत सारे मेरे ग्रुप पर बताते रहते हैं कैसे होता है। पहले दिन आपका बच्चा आया, सपोज करिए कि आपका बच्चा पहले दिन आया, कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, बस आपको करना आना चाहिए, आपके पास मेहनत होनी चाहिए। इसमें ऐसा नहीं कि अगर आज का काम आप डिले करेंगे परसों तो वो, वो काम अगर आप परसों करेंगे तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है। आज का काम आज ही होना होता है, ऐसा नहीं कि उसको आज को आप कल करेंगे, कल को परसों करेंगे। इस तरह करोगे तो आप मैनेजमेंट आपका ढीला हो जाएगा बिल्कुल। जिस तरह के आज अगर आपका बच्चा आया है, ठीक है, उसको गुड़ का पानी, ठीक है, उसको आप सॉल्ट अजवाइन ये चीज़ लगाइए, ठीक है। लगाने का मतलब इसको पानी में मिला के काढ़ा टाइप का बना लीजिए, उसको गर्माहट देनी है ना उसको, जैसे इस तरह से एक नवजात बच्चे को गर्माहट दी जाती है, ठीक है, काढ़ा बना लिया जाता है, ठीक है, जो उसकी माँ को गर्माहट दी जाती है काढ़ा बना के, उसी तरह बच्चों को काढ़ा बना लिया जाता है गुड़ का, ठीक है, सौंठ अजवाइन का, ठीक है, उसमें आप फिट नौसादर वगैरह ही मिला सकते हैं, लेकिन कोई नहीं, आप गुड़ सौंठ, ठीक है, अजवाइन और गुड़ का पानी ये ली लगा लीजिए, ठीक है। लगाने के बाद क्या होता है, ये बना लीजिए इसका। अब जैसी बच्चा है उससे पहले आप पानी में मिला के उसको, ठीक है, और उसको डब्बों में लगा लीजिए। उसके बाद जैसी बच्चा है उसको छोड़ दीजिए। छोड़ने के बाद उसको दो चार घंटे उसको घुमाते रहें बीच बीच में। उसके बाद तीन से चार घंटे के बाद उसमें दाना डाल दीजिए। तो कुल मिला के सारा छोटा छोटा स्टेप है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं होती जब आप poultry farming आप नहीं कर पाते, ठीक है। कुछ बातें मैंने आपसे बताई कि जैसे आप poultry farming स्टार्ट करना चाहते हैं तो कैसे स्टार्ट करें। अब देखिए बात बजट की है, आपके पास पैसा नहीं है तो सबसे पहली बात तो आप किराए का फार्म ले लीजिए। किराए का फार्म ले लीजिए, किसी, किसी डीलर को पकड़ लीजिए। देखिए कुछ बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कुछ तो इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा। अगर आप एक बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा तो ही आप एक बिजनेस कर पाएंगे। ऐसा तो नहीं है कि आप अगर दस बीस हज़ार रुपये आपके पास होंगे तो आप पूरा फार्म चला लेंगे, भाई ऐसा नहीं हो सकता। आपको क्या करना है कि आपको कुछ तो इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद जाके ये फार्मिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि ये कई लाख का बिजनेस है, मतलब लाखों रुपये का बिजनेस है। इसको चलाने के लिए बहुत ज़्यादा दिमाग और बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है, तभी जाके आपका रिटर्न होता है। आप सपोज करिए आपके पास पैसा नहीं है, आपने बीच में बच्चा डाल दिया, मैनेजमेंट के लिए पैसा नहीं है, तो क्या होगा कि आपकी जो मोर्टेलिटी बढ़ जाएगी, मोर्टेलिटी होनी स्टार्ट हो जाएगी, तो जो बेनिफिट होना था वो भी आपका बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो इसी तरह लाट ख़राब होती है, क्योंकि क्या होता है सारा पैसा एक साथ झोंक दिया पूरे फार्म का। अब क्या हुआ कि उसमें आपको जो मैनेजमेंट करना था वो आप नहीं कर पाए, तो आपकी मोर्टेलिटी स्टार्ट होगी। सपोज करिए आपकी एक दवाई लगनी है जिसकी कीमत दो हज़ार रुपये है, आपके पास दो हज़ार रुपये नहीं होंगे तो क्या होगा, आप थोड़ा सा आलकस कर देंगे, या चलो ठीक है कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, तरसों कर लेंगे। इसी तरह मोर्टेलिटी बढ़ती रहती है। पर एक बार ऐसा आता है जब हाई मोर्टेलिटी हो जाती है। अब हाई मोर्टेलिटी में इतनी नुकसान आप तब तक आपका हो चुका होगा जब तक आप वो दवाई लगाएंगे। तो क्या होगा कि आपको मैनेजमेंट के साथ साथ आपको पैसा ज़रूर चाहिए होगा, ठीक है। तो कुछ पैसा आपको लगाना पड़ेगा poultry farming स्टार्ट करने के लिए। और देखिए सब चीज़ मैं आपको डिटेल बाइट बताता रहता हूँ, लाइव भी आऊँगा, सैटरडे संडे मैं लाइव आता रहता हूँ रहता हूँ। और कल से मतलब पिछले लास्ट संडे से मैंने स्टार्ट किया है। और जो भी आपके जो भी आपके कमेंट्स होंगे मैं हर पूरा डाउट आपको सैटरडे संडे में आपका क्लियर कर दिया करूँगा, ठीक है। तो एक poultry farming farming जो स्टार्ट करने वालों के लिए छोटा सा वीडियो था, आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, कैसा करना है। देखिए लिफ्टिंग की वीडियो मैंने बनाई है, आखिरी में जो लिफ्टिंग होती है कंपनी कैसे करानी है, जो भी छोटी से छोटी बात होगी मैं आपके साथ हूँ, मैं आपके सारे सारे कमेंट्स का जवाब मैं आपके दूंगा। और आप मेरा ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, ग्रुप पे जो भी आपकी हेल्प होगी आप मुझसे मांग सकते हैं, या बहुत सारे लोग हैं वहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं। तो दोस्तों छोटा सा वीडियो आपके लिए था और जल्दी नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के जय हिंद, वंदे मातरम।